कुलधरा गांव, the ghost town, Rajasthan के जैसलमेर का ये एक गांव जहां 170 सालों से कोई नहीं रहता और ये पूरा गांव खंडर हो चुका है। यहाँ लोगों का रात में जाना मना है, पर जो लोग यहाँ दिन में गए हैं उनके साथ भी कई पैरानॉर्मल हादसे हो चुके हैं। पर ऐसा क्या हुआ कि ये पूरा गांव खंडर बन गया और क्यों यहाँ कोई नहीं रहता और इसे ghost town क्यों कहते हैं? कुलधारा शुरू में ऐसा नहीं था। 200 साल पहले इस गांव को और इसके आसपास के चौरासी गांव को पालीवाल ब्राह्मणों ने बसाया था। शुरुआत में ये और इसके आसपास के गांव सक्सेसफुली रन कर रहे थे, पर एक दिन वहाँ के दीवान सालिम सिंह ने एक लड़की को देखा और वो उसके लिए पागल सा हो गया था। और वो लड़की गांव की पुजारी की लड़की थी। सालिम सिंह ने गांव में ये कहलवा दिया कि वह इस लड़की से शादी करना चाहता है, पर गांव वाले और लड़की के पिता ने सालिम सिंह का ये ऑफ़र ठुकरा दिया क्योंकि सालिम सिंह अच्छा आदमी नहीं था। तब सालिम सिंह ने गांव वालों पर जुल्म करना शुरू कर दिया। काफ़ी टाइम तक लोग सालिम सिंह का जुल्म झेलते रहे, पर एक दिन सालिम सिंह ने गांव वालों से ये कहा कि मैं तुम्हें कुछ दिन का टाइम देता हूँ, या तो लड़की मुझे दे दो वरना मैं गांव में हमला कर दूंगा, सबको मारकर इस लड़की को ले जाऊंगा। ये बात सुनकर गांव वाले और उसके आसपास के चौरासी गांव के लोग एक मंदिर पर आकर इकट्ठा हुए और उन्होंने अपनी इज्जत बचाते हुए ये डिसाइड किया कि वो लड़की को सालिम सिंह को नहीं देंगे और वो लोग इस जगह को छोड़कर चले जाएंगे। और फिर वो और उसके आसपास के चौरासी गांव के लोग एक ही रात में इस जगह को छोड़कर चले गए। पर जाते जाते उन पालीवाल ब्राह्मणों ने इस जगह को श्राप दे डाला कि ये जगह दोबारा कभी नहीं बसेगी और लोग यहाँ नहीं रह पाएंगे। और तब से अब तक 170 साल हो चुके हैं, पर इस जगह पर कोई नहीं रह पाया और ना ही ये गांव दोबारा बसा। पर लोग यहाँ दिन में अभी भी घूमने जाते हैं, पर कई लोगों को यहाँ किसी के होने का एहसास अभी भी होता है और लोगों के बात करने और चूड़ी पायल की आवाज़ें भी उन्हें अपने कानों में सुनाई देती हैं। कहते हैं इस गांव में एक कुआं है जहां शाम होते ही अजीब व गरीब आवाज़ें सुनाई देती हैं और कई बार तो लोगों को परछाइयाँ भी दिखाई देती हैं। इस बारे में आपका क्या कहना है? वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय।